अस्सलाम वालेकुम and welcome to Spice Up by Sadaf. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही क्विक और बहुत ही इजी बनने वाली बोनलेस चिकन ब्लैक पेपर की रेसिपी। अगर आपके पास टाइम कम है और आप बहुत ही टेस्टी Chicken Karahi खाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही कम टाइम में बहुत ही फ्लेवरफुल बोनलेस Chicken Karahi रेडी होती है। लेकिन रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पर पैन में मैंने ऐड किया है तकरीबन हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल। आप चाहें तो इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल को हम बहुत अच्छे से गर्म करेंगे। आप जब भी कढ़ाई बनाएं तो उसमें घी या ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही रखें। अब इसमें ऐड करेंगे बोनलेस चिकन तकरीबन वन के जी के करीब। चिकन को हम हल्का सा फ्राई करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे one tablespoon ginger and garlic paste. मेरे पास फ्रोज़न है, आप चाहें तो फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं। जिंजर गार्लिक डाल के हम इसे बहुत अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे यहाँ तक कि इसका कलर चेंज हो जाए।
जब चिकन का कलर चेंज हो जाए और इसका पानी थोड़ा सा रिड्यूस हो जाए तो इसमें ऐड करेंगे थ्री मीडियम साइज़ के चॉप टमाटोज़। टमाटोज़ ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटोज़ ने अपना वाटर रिलीज़ कर दिया है। इसी में चिकन बहुत अच्छे तरीके से सॉफ्ट और टेंडर हो जाएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून के करीब रोस्टेड ज़ीरा पाउडर। वन टीस्पून और one and half teaspoon according to your taste इसमें ऐड करेंगे ब्लैक पेपर पाउडर। ये आपने फ्रेश पीसनी है, पहले से पीसी हुई यूज़ मत कीजिएगा, उससे इसका फ्लेवर और खुशबू दोनों ही ख़राब हो जाएंगे। अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे। सॉल्ट मैंने इसमें ऐड किया था अकॉर्डिंग टू your test. जब चिकन और टमाटोज़ का पानी थोड़ा सा रिड्यूस हो जाए तो इसमें ऐड करेंगे योगर्ट थ्री और फोर टेबल स्पून के करीब, जिससे इसकी ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनेगी। योगर्ट ऐड करने के बाद हाई फ्लेम पे इसे हम अच्छे तरीके से कुक करेंगे ताकि योगर्ट का पानी सारा ड्राई हो जाए। इसके अलावा इसमें कोई एक्स्ट्रा स्पाइस नहीं जाएगा। अगर सडनली गेस्ट आ गए हैं तो ये आइडियल रेसिपी है, बहुत जल्दी से बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल रेडी होती है। इसे मैंने कवर करके रखा था तकरीबन फाइव मिनट्स के करीब। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन का ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप के करीब क्रीम, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। क्रीम ऐड करते वक्त आपने फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। अब हमने इसे बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है। इस कढ़ाई को आप विद बोन्स भी बना सकते हैं, बिल्कुल इसी मेथड को फॉलो करके।
अगर आपका कढ़ाई में ऑयल ज़्यादा हो जाए तो उसको बनाने के बाद एक सेपरेट बाउल में निकाल दीजिए और उसे किसी भी डिश में इजीली आप यूज़ कर सकते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन की ग्रेवी थोड़ी थिक हो गई है।
अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश हरा धनिया, साथ ही इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिलीज़।
और फ्यू लेमन स्लाइसेस। इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा इन्हेंस होगा। अगेन तमाम चीज़ों को हम बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसे फाइव मिनट के लिए कवर करके बिल्कुल लो फ्लेम पे हम रख देंगे। आफ्टर फाइव मिनट्स ये अपना सारा ऑयल रिलीज़ करेगी। अब लास्ट स्टेज पे हम इसे चारकोल की स्मोक देंगे, जिसे मैंने बहुत अच्छे तरीके से गर्म किया था। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ड्रिप करेंगे और इसे हम कवर करके थ्री टू फोर मिनट्स के लिए रख देंगे। इससे इसमें बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आएगा। तो रेडी है हमारी बहुत ही ज़बरदस्त smoky black pepper boneless chicken karahi. इसे गार्निश करेंगे। आप इसे नान और रोटी दोनों के साथ सर्व कर सकते हैं। इसका लुक और टेक्सचर देखिए, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और बहुत ही मज़े की रेडी होती है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। जाने से पहले मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिए। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे एक और रेसिपी के साथ। So stay with me and stay connected.